Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, टमाटर के बिना भारतीय रसोई अधूरी है। टमाटर अक्सर एक सब्जी माना जाता है, हालांकि वास्तव में यह एक फल है। टमाटर का वैज्ञानिक नाम सोलनम लाइकोपेर्सिकम है और यह मूल रूप से मेक्सिको में पाया गया था। टमाटर नरम और गुलाबी रंग के होते हैं। इनमें कई बीज होते हैं जिनका स्वाद मीठा होता है। चाहे आप इसे फल कहें या फिर सब्जी, लेकिन हम सब लेकिन हम सब जानते हैं कि टमाटर पोषण का एक पावर हाउस है। आप इसे अपने दैनिक आहार में शामिल करके इसके अत्यधिक स्वास्थ्य लाभों का आनंद उठा सकते हैं। मित्रों, टमाटर पाचन में सुधार, रक्त परिसंचरण को बढ़ाने, कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने, गुर्दे की रक्षा, समय से पहले उम्र बढ़ने को रोकने और सूजन को कम करने में मदद करता है। यह मधुमेह, त्वचा की समस्याएं और मूत्रपथ के संक्रमणों से भी राहत प्रदान करता है। टमाटर में एंटीऑक्सीडेंट अच्छी मात्रा में होते हैं जो कैंसर के विभिन्न रूपों को पैदा होने से रोकते हैं। यह विटामिन और खनिजों का भी एक अच्छा स्रोत है और कार्डियोवास्कुलर बीमारियों से भी बचाता है। टमाटर में अच्छी मात्रा में विटामिन ए, विटामिन सी और विटामिन के होते हैं। इसके अलावा इसमें फॉलेट और potassium, niacin, vitamin B six, magnesium, phosphorus और तांबा सम्मिलित है और ये सभी ही अच्छा स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए आवश्यक है। टमाटर के पौष्टिक गुणों की सबसे अच्छी बात यह है कि यह सोडियम, संतृप्त वसा, कोलेस्ट्रॉल और कैलोरी में स्वाभाविक रूप से कम है। तो आइए दोस्तों, आज के ये वीडियो में हम टमाटर के फ़ायदे और उसके नुकसान यानी कि साइड इफ़ेक्ट के बारे में चर्चा करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आप ये चैनल पे नए हैं और आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया ये चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकन यानी कि घंटी के बटन को दबा दीजिए, जिससे आने वाले मेरे सभी वीडियोस की आपको इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिलेगी। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जो लोगों ने सब्सक्राइब किया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं टमाटर के फ़ायदों के साथ। सबसे पहले जानते हैं टमाटर खाने का सही तरीका। दोस्तों, टमाटर हर घर में सब्जी बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। यह सब्जी में एक अच्छा स्वाद जोड़ देता है। टमाटर का जूस बनाकर भी पिया जा सकता है। यह जूस त्वचा को निखारने में मदद करता है। टमाटर का सूप भी अधिकतर लोगों को पसंद होता है। टमाटर की सॉस भी बाज़ार में आसानी से उपलब्ध होती है और और आप इसे घर पर भी बना सकते हैं। टमाटर का इस्तेमाल सलाद के रूप में भी किया जाता है। तो ये थे टमाटर खाने के सही तरीके। आइए दोस्तों, अब देखते हैं टमाटर खाने का सही समय क्या है।
तो ऐसा कहा जाता है कि रात के समय में टमाटर खाना सबसे अच्छा होता है, क्योंकि यह शरीर के चयापचय को बनाए रखता है और आपका स्वास्थ्य अच्छा बना रहता है। टमाटर को रात के समय खाने से यह आपको लंबे समय तक अच्छा स्वास्थ्य बनाए रखने में मदद करता है। टमाटर की तासीर के बारे में चर्चा करते हैं। दोस्तों, टमाटर की तासीर ठंडी होती है। यह शरीर को ठंडक पहुंचाता है। इसे नियमित मात्रा में ही खाएँ, क्योंकि टमाटर का अधिक सेवन भी आपके लिए नुकसानकारक साबित हो सकता है। तो चलिए अब देखते हैं टमाटर के फायदे। नंबर वन, टमाटर के फायदे स्किन के लिए। मित्रों, टमाटर का नियमित रूप से सेवन आपकी त्वचा के निखार में चार चाँद लगा देता है। टमाटर में लाइकोपिन नामक एक एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होता है, जो त्वचा को सूरज की हानिकारक किरणों की क्षति से बचाता है। यह त्वचा को यूवी प्रकाश क्षति से बचाता है, जो चेहरे पर रेखाएँ और झुर्रियों के मुख्य कारणों में से एक है। इसके अलावा चेहरे पर बड़े रोम छिद्रों को कम करने के लिए टमाटर का इस्तेमाल किया जा सकता है। यह मुहासे और त्वचा पर चकत्ते या मामूली जलने के निशान के इलाज में भी मदद कर सकता है। त्वचा पर टमाटर के गूदे को रगड़ने से यह त्वचा को चमकाता है। नंबर टू, हड्डियों को मजबूत बनाए। दोस्तों, टमाटर में विटामिन के और कैल्शियम की उपस्थिति के कारण यह आपकी हड्डियों को मजबूत बनाता है। दोनों ही तत्व हड्डियों को मजबूत बनाने और उनकी मरम्मत करने के लिए लाभदायक है। इसमें निहित लाइकोपिन नामक एंटीऑक्सीडेंट भी हड्डियों को बेहतर बनाने के लिए जाना जाता है, जो ऑस्टियोपोरोसिस से लड़ने का एक प्रभावी तरीका है। ऑस्टियोपोरोसिस एक बीमारी है जो हड्डी के फ्रैक्चर, विकलांगता और विकृति का कारण बन सकती है। नंबर थ्री, टमाटर के जूस के फायदे नेत्र दृष्टि में सुधार के लिए। दोस्तों, टमाटर में विटामिन सी और विटामिन ए की अधिक मात्रा आपकी दृष्टि में सुधार करने में मदद कर सकते हैं और रात के अंधेपन को रोक सकते हैं। हाल में हुए एक शोध से पता चलता है कि टमाटर में विटामिन ए मैक्यूलर डीजनरेशन के जोखिम को कम करने में मदद करता है। चकत्तेदार अधपतन एक गंभीर और अपरिवर्तनीय नेत्र विकार है। टमाटर मोतियाबिंद के विकास के जोखिम को भी कम करता है। इसके अलावा टमाटर में फाइटोकेमिकल एंटीऑक्सीडेंट्स, जेक्सेथिन, ल्यूटिन और लाइकोपीन होते हैं, जो आँखों की रोशनी को किसी भी प्रकार की क्षति पहुँचने से बचाते हैं। नंबर फोर, बालों की समस्याओं के लिए लाभदायक। टमाटर आपके बालों को स्वस्थ, घना व बेहतर बनाने में मदद कर सकते हैं। टमाटर में विटामिन और आयरन मौजूद होते हैं, जो बालों को मजबूत करने के साथ साथ बेजान, क्षतिग्रस्त और निर्जीव बालों को भी एक नया जीवन प्रदान करके उनमें एक नई चमक ला देते हैं। इसके अलावा टमाटर में उपस्थित अम्ल आपके बालों के पीएच स्तर को संतुलित करने में मदद करता है, जो बदले में बालों के रूखे रंजक को दूर करके आपके बालों को प्राकृतिक रंग का बनाए रखने में मदद करता है। यदि आप खुजली और रूसी से परेशान हैं तो अपने बालों पर शैम्पू करने के बाद टमाटर का रस लगाएं। इसे चार से पाँच मिनट तक छोड़ दें और फिर ठंडे पानी से धो लें। दोस्तों, ये बात का ख्याल रखें कि नियमित रूप से अपने बालों पर टमाटर का प्रयोग न करें, क्योंकि टमाटर की अम्लता आपके बालों को सूखा व बेजान बना सकती है। नंबर सिक्स, टमाटर के फायदे रक्त शर्करा स्तर को कम करने के लिए। दोस्तों, रक्त शर्करा के स्तर को कम करने के लिए टमाटर मधुमेह रोगियों के लिए एक अच्छा आहार है। इसमें बहुत कम कार्बोहाइड्रेट होता है जो मूत्र ग्लूकोज के स्तर को नियंत्रित करने में सहायता करता है। टमाटर क्रोमियम का भी एक बहुत अच्छा स्रोत है, जो रक्त में जो रक्त में शर्करा के स्तर के साथ साथ फाइबर को नियंत्रित करने में मदद करता है। शोधों के अनुसार फाइबर रक्त शर्करा के स्तर को अधिक होने से रोकने में मदद करता है। कई अध्ययनों से पता चला है कि टमाटर में उपस्थित एंटीऑक्सीडेंट्स मधुमेह से प्रभावित होने वाले किडनी और रक्त प्रवाह को भी सुरक्षा प्रदान करता है। इसके अलावा टमाटर जैसा कम कैलोरी वाला भोजन वजन कम करने की कोशिश कर रहे मधुमेह रोगियों के लिए भी उपयोगी है। नंबर सेवन, कैंसर से बचाव के लिए उपयोगी। दोस्तों, राष्ट्रीय कैंसर संस्थान के जर्नल में प्रकाशित एक अध्ययन से पता चलता है कि अधिक टमाटर खाने से प्रोस्टेट कैंसर का खतरा कम हो सकता है। टमाटर में मौजूद लाइकोपिन नामक एंटीऑक्सीडेंट फेफड़े, पेट, ग्रीवा, मुंह, ग्रसनी, गले, अन्न प्रणाली, कोलन, गुदा और डिंब ग्रंथि के कैंसर जैसे अन्य कैंसर के जोखिम को भी कम कर सकता है। यदि टमाटर का यदि टमाटर को जैतून के तेल के साथ पकाया जाए तो इसके कैंसर विरोधी गुणों के लाभ अधिकतम हो सकते हैं। नंबर सेवन, टमाटर के फायदे वजन घटाने में। टमाटर आपका वजन कम करने में भी मदद कर सकता है। टमाटर में बहुत कम फैट पाया जाता है और साथ ही इसमें शून्य कोलेस्ट्रॉल होता है। इसमें बहुत सारा पानी और फाइबर होता है, इसलिए यदि आप इसलिए यह आपको ज़्यादा कैलोरीज गेन कराए बिना आपके पेट को तेज़ी से भरने में मदद करता है। यदि आप अपना वजन कम करना चाहते हैं तो अपने आहार में बहुत से टमाटर शामिल करें। आप इसे एक फल की तरह कच्चा खा सकते हैं या फिर इसे सलाद, कैसरोल, सैंडविच और अन्य भोजन में भी शामिल कर सकते हैं।
नंबर एट, टमाटर के फायदे नींद को बढ़ाने के लिए। Pennsylvania Perelman school of medicine विश्वविद्यालय में एक अध्ययन हुआ, उसके मुताबिक जो लोग लाइकोपीन का सेवन करते हैं वे लोग उन लोगों के मुकाबले बेहतर नींद का आनंद लेते हैं जो इसका सेवन नहीं करते हैं, और टमाटर लाइकोपीन का एक बहुत अच्छा स्रोत है। इसके अलावा टमाटर में विटामिन सी भी अच्छी मात्रा में पाया जाता है और अपने दैनिक आहार में विटामिन सी के अधिक स्तर को शामिल करना शांति प्रदायक नींद दे सकता है। तो आप <clears throat> तो अगर आप ठीक से नहीं सो पा रहे हैं तो रात के खाने के समय में टमाटर सूप या टमाटर युक्त सलाद खाने का प्रयास करें। नंबर नाइन, टमाटर के गुण करें उच्च रक्तचाप को कम। दोस्तों, पोटेशियम से समृद्ध टमाटर हाई बीपी को कम करने में मदद कर सकता है। अधिक सोडियम का सेवन करना रक्तचाप बढ़ा सकता है, जिससे पोटेशियम की कमी हो सकती है। पोटेशियम आपके शरीर से सोडियम को निकालने में मदद करता है। ताज़ा टमाटर का सिर्फ एक कप पोटेशियम की आपकी दैनिक आवश्यकता का 11.4% होता है। अतः अधिक टमाटर का सेवन करना हाई बीपी से लड़ने और विभिन्न हृदय स्थितियों के जोखिम को कम करने का एक शानदार तरीका है। टमाटर में लाइकोपीन, विटामिन ए और विटामिन सी, फाइबर और कैरोटीनॉइड जैसी शक्तिशाली पोषक तत्व होते हैं जो हृदय रोग के जोखिम को कम करने के लिए मिलकर काम करते हैं। नंबर टेन, टमाटर के फायदे सूजन को दूर करने में। बायोफ्लेवोनॉइड्स और कैरोटीनॉइड्स जैसे एंटी इन्फ्लेमेटरी एजेंट्स की मौजूदगी के कारण टमाटर दर्द को कम कर सकता है। नियमित रूप से हल्के से मध्यम दर्द महसूस करने वाले लोग अक्सर सूजन का शिकार बन जाते हैं और टमाटर में निहित सूजन को कम करने वाले गुण सूजन व जलन को कम करके आपको बार-बार होने वाले दर्द से राहत प्रदान करते हैं। एक अध्ययन में पाया गया कि टमाटर का रस रोजाना पीने से टीएनएफ अल्फा के रक्त के स्तर को कम किया जा सकता है, जो कि 34% तक सूजन का कारण बनता है। टमाटर हृदय रोग, कैंसर, ऑस्टियोपोरोसिस और अल्जाइमर जैसी पुरानी अपक्षयी स्वास्थ्य समस्याओं से पीड़ित लोगों के लिए एक अच्छा भोजन है। तो अगली बार जब आप फल सब्जी की खरीदी करने जाएं तो अपनी टोकरी में टमाटर को शामिल करना ना भूलें। चाहे आप ताज़े टमाटर का सेवन करें या फिर उससे बने हुए रस, सलाद, सूप आदि का, सभी आपके स्वास्थ्य के लिए स्वास्थ्यवर्धक विकल्प है। दोस्तों, टमाटर के फ़ायदे जानने के साथ-साथ टमाटर से होने वाले नुकसान या फिर उसके साइड इफ़ेक्ट जानना भी उतना ही ज़रूरी है।
तो आइए उसके बारे में चर्चा करते हैं। भारतीय व्यंजनों का एक अभिन्न अंग टमाटर स्वाद के साथ साथ कई स्वास्थ्य लाभ भी प्रदान करता है, लेकिन इसके उपभोग के कुछ संभवित नुकसान भी है। जी हाँ, निर्दोष दिखने वाला इस टमाटर के कुछ सामान्य और कुछ गंभीर साइड इफ़ेक्ट्स भी है, जिनकी चर्चा यहाँ हम कर लेते हैं। नंबर वन, टमाटर में लाइकोपिन नामक एक फाइटोकेमिकल पाया जाता है। इस फाइटोकेमिकल का अत्यधिक सेवन हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली की नियमित गतिविधियों में हस्तक्षेप कर सकता है और इसे धीमा कर सकता है। नतीजन हमारा शरीर कोई सामान्य माइक्रोबियल बीमारियों से खुद को बचाने की क्षमता खो देता है। इसके अतिरिक्त यह शारीरिक क्षति को मरम्मत के लिए असमर्थ हो जाता है। नंबर टू, टमाटर अनेक अम्लों का एक समावेश है जिसका अत्यधिक सेवन जठरांत्र विकारों को पैदा कर सकता है। नंबर थ्री, टमाटर की लाइकोपिन सामग्री के परिणाम स्वरूप इरिटेबल बाउल सिंड्रोम जैसे कुछ गंभीर आंतों की समस्या हो सकती है। नंबर फोर, टमाटर के सेवन से किडनी में पथरी के निर्माण को प्रोत्साहन मिल सकता है। टमाटर के बीज कैल्शियम और ऑक्सालेट यौगिक टमाटर के बीज कैल्शियम और ऑक्सालेट यौगिकों में समृद्ध होते हैं। यदि आप पहले से ही गुर्दे की समस्याओं से ग्रस्त हैं तो इसका सेवन ना करें। नंबर फाइव, अध्ययनों से पता चला है कि टमाटर के बीज में मौजूद लाइकोपिन पुरुष प्रोस्टेट ग्रंथि में असामान्यताएं पैदा कर सकता है। यह दर्द, पेशाब में कठिनाई और स्तंभन दोष आदि का कारक है। नंबर सिक्स, टमाटर का लंबी अवधि के लिए लगातार खपत आप, आपकी त्वचा का रंग बदल सकता है और आपकी त्वचा पर नारंगी रंग का थोड़ा सा प्रतिबिंब नजर आ सकता है। तो दोस्तों, आज का मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा ये लाइक और कमेंट करके मुझे बताएं। आशा रखता हूँ कि ये वीडियो देखने के बाद आपको टमाटर के फ़ायदों और उसके नुकसान या साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में उपयोगी जानकारी प्राप्त हुई होगी। यदि आप कोई स्पेसिफिक सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में लिखें, मैं वो सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो बनाने की अवश्य कोशिश करूँगा। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो कृपया इसे अपने दोस्तों और परिवारजनों में शेयर कीजिए ताकि वो लोग भी टमाटर के फ़ायदे और नुकसान के बारे में जानकारी प्राप्त कर सके। Thank you.